जूजने का मेरा कोई रादा न था, मोड़ परन बिलेंगे इसका वादा न था, रास्ता रोपकर खड़ी हो गई, ये लगा जिन्दकी से पड़ी हो गई, मौत जिन्दकी किसे पड़ी कैसे हो गई पूर प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजपई की पहली जैनती आज है, अटल जी ने अपने जीवन में कई किताबे लिखी, कैसे वो आए राजनीती में, एम्स के डॉक्टरों ने कैसे अटल बिहारी वाजपई को जेल जाने से बचाया, पेशेक रिपोर्ट मैं जीवर जीया मैं मन से मरूं, लोट कर आउंगा कूछ से क्यों डरूं, तू दबे पाओ चोरी छिपे से ना, सामने वार कर फिर मुझे आदमा, मौक से बेखवर जिन्दगी का सफर साम हर सुर्मई, रात बंसी का स्वर, बात ऐसी नहीं कि कोई घम ही नहीं इसु मसी का जिनम दिन यानी क्रिसमस तो आज है ही, साथ ही पूर प्रधार मंत्री अटल बिहारी वाजपेई की भी अंचानवे वी जैनती है हर भारती और खासकर लखनों वालों के मन में, आज के दिन अटल जी की कविताएं, उनके भाशन और उनके खाने पीने के शौक की याद हैं घमर रही होंगी मौत से ठन गई, जूजने का मेरा कोई रादा न था, मोड पर मिलेंगे इसका वादा न था, रास्ता रोक कर खड़ी हो गई, यह लगा जिन्दगी से बड़ी हो गई, मौत जिन्दगी से बड़ी कैसे हो सकते हैं जूजने का मेरा कोई रादा न था, पर मिलेंगे इसका वादा न था, रास्ता रोक कर वो खड़ी हो गई, यह लगा जिन्दगी से बड़ी हो गई, मौत की उम्र क्या, मौत की उम्र क्या दो पल भी नहीं जिन्दगी सिलसिना आज कल की नहीं लेकिन इन सब के अलावा और भी बहुत कुछ होगा अटल जी की यादों से जुड़ा, जिसे लखनों की लोग आज शिद्दत से याद कर रहे होंगे अटल जी खानपान के वेहर सौकीन थे, वालियर के अधुरा के लड़्डू से लेकर आगरा के राम बाबू के पराठे उनकी पसंदी दर चीजों में सामिल थे लखनों में राजा की ठंडाई से लेकर चौक का पान तक अटल जी की जीब का साथ ही रहा वो कई बार खुद कहते थे, मुझ जैसा चटोरा शायदी कोई हो लेकिन आज हम उन्हें याद करने के लिए चलेंगे मद्द प्रदेश के एगवालियर शहर किसी शहर में 25 दिसंबर 1924 को अटल जी का जन्द हुआ था शुरुआती पढ़ाई लिखाई यहीं हुई, इसलियाद से इस शहर से उनका खास लगाव था अटल जी का यूपी की राजधानी लखनों से भी बहुत जोड़ाव रहा है अटल जी संग के प्रचारक के रूप में 1942 में लखनों आये थे पीएचडी करने का इरादा था उनका, एकिन अटल जी की पीएचडी पूरी नहीं हो सकी अलवत्ता वो सफल पत्रकार और राजनेता जरूर बन गए राश्ट धर्म का संपादन करते करते और संग का प्रचार करने के बाद अटल जी ने सियासत में कदम रखा कई जगे से वो चुनाव लड़े लेकिन अंतिम समय तक भाया तो बस लखनोव ही अटल विहारी वाजपई पहली बार 1991 में लखनोव से लोगसवा के लिए चुने गए थे लखनोव से चुनाव जीतने का महत तो इसलिए है क्योंकि वो 1994 में लोगसवा के लिए एक उप्चुनाव में जनसंग उम्मीदवार के रूप में लखनोव से ही मैदान में उत्रे थे 1991 में लखनों से मिली जीत के वाद तो अटल जी का कद हिंदुस्तान की सियासत में बढ़ता चला गया और वो प्रधानमंत्री की कुर्सी तक भी पहुँचे देश के महान नेताओं में अटल जी को ऐसे ही नहीं गिना जाता है इसकी बड़ी वज़े अटल जी का दूसरे नेताओं से भेवाद और सभी समदाई के वीज उनकी सुईकारिता रही है हार ना मानने और नई राट ठानने का उनका फलसफा आज के तमाम नेताओं में नहीं दिखता है लेकिन अटल ने इस फलसफे को जिन्दगी में उतारा तेरा दिन और तेरा महने की सरकारें गई तो भी हार ना मान और नई राट ठान कर वो अगले पांच साल तक सरकार चलाते रहे वो भी 26 योगी दलों के साथ जिन्दगी को जिन्दा दिली से जीने वाले अटल जी ने मैं जी भर जिया मैं मन से मरूं कहने का साथ भी कविता के जरिये दिखाया और वो भी ओच के साथ जी भर जिया मैं मन से मरूं लोट कर आऊंगा कूछ से क्यों डरूं तू तबे पाउं चोरी छिपे से ना, सामने वार कर फिर मुझे आजमा, मौत से बेखबर जिन्दगी का सफर, साम हर सुर्मई, रात बंसी का सफर, बात ऐसी नहीं कि कोई गम ही नहीं तो बुल्टन में इतना ही आप देख तेरे लाइब टोड़े